अखाड़ा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सागर हत्याकांड पर हमारी नजर बनी हुई है। सुशील कुमार की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। वहीं सुशील कुमार की मां को दिल्ली हाईकोर्ट से झटका लगा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने पहलवान सुशील कुमार की मां की याचिका खारिज करते हुए इस पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। पहलवान सागर धनखड़ हत्या मामले में गिरफ्तार सुशील कुमार की मां ने हाईकोर्ट में का दरवाजा खटखटाया था। उन्होंने कोर्ट से मामले पर मीडिया रिपोर्टिंग पर रोक की मांग की थी, लेकिन कोर्ट ने उसकी इस याचिका पर आदेश जारी करने से इनकार कर दिया है। वहीं दो दिन पहले सा, सागर हत्याकांड में गिरफ्तार आरोपी पहलवान सुशील कुमार का एक वीडियो सामने आया था। इस वीडियो में सुशील कुमार गैंगस्टर काला जठेड़ी के साथ दिखे। ये वीडियो 2019 का है, जिसमें सुशील कुमार गैंगस्टर काला जठेड़ी के भाई की शादी में शामिल होने सोनीपत पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि सुशील कुमार को गैंगस्टर काला जठेड़ी ने पुराने के, के साथ पुराने संबंध रहे हैं, जिसकी तस्दीक करता है ये करता हुआ ये वीडियो सामने आया है। वीडियो में काला जठेड़ी भी नजर आ रहा है और जो पुलिस की कस्टडी में जेल से इस शादी में शामिल होने पहुंचा था। शादी में शामिल हुए कई लोग वहां हथियारों के साथ नजर आए। काला जठेड़ी 2012 से 2020 तक जेल में बंद था, लेकिन इसके बाद वो हरियाणा पुलिस की कस्टडी से भाग गया था। बताया जा रहा है कि छत्रसाल स्टेडियम में मारा गया पहलवान सागर काला जठेड़ी का रिश्तेदार था और उसकी हत्या के बाद से ही काला जठेड़ी सुशील कुमार से नाराज है। अब जरा प्रियंका कांडपाल के पास जाते हैं। प्रियंका हमारे साथ जुड़ रही हैं सुशील के फॉर्मर कोच के साथ। पूर्व कोच हैं रामफल मान, जो कि प्रियंका के साथ हैं। जी प्रियंका।
रामफल जी यहाँ पर हमारे साथ हैं और सीधा बात करते हैं। रामफल जी, जिस तरीके की ये पूरी खबर आई है, सुशील कुमार से जुड़ी हुई वीडियो सामने आई है, क्या आपकी प्रतिक्रिया है?
मेरी प्रतिक्रिया तो जो पूरे देश की प्रतिक्रिया है वही है बेटा। और मुझे बहुत बुरा लगा कि ऐसे सुशील कुमार का इसमें इन्वॉल्व होना। अब मुझे ऐसा लग रहा है जैसे एक पिता को उसके बेटे के बारे में कोई गलत खबर लग जाए तो उसके उसको क्या महसूस होती है, वही महसूस मेरे को हो रहा है।
उन्नीस सौ छियानवे से आप सुशील को जानते हैं और अब जैसे वीडियो कल आई है सामने, वैसे सुशील थे वो कभी?
नहीं, बिल्कुल नहीं। सुशील तो सुशील ही था और अपने काम के प्रति, अपनी कुश्ती के अलावा सुशील को कोई शौक था, नहीं था। और यही कारण है कि सुशील इतनी ज़्यादा बुलंदियों पर चढ़ा कि उसको जहाँ जब तक मैं उसके साथ रहा, जब तक वो मेरे साथ रहा, कोई भी मैंने उसके अंदर गलत चीज़ नहीं देखी थी। बस सिर्फ कुश्ती का इंटरेस्ट उसके अंदर था।
छत्रसाल स्टेडियम में भी आप कोच रहे हैं इतने लंबे समय तक, अब छत्रसाल स्टेडियम का भी नाम आ रहा है जहां ये पूरी घटना हुई। कल आप बता रहे हैं कि एनिवर्सरी भी थी, तो पहलवान समाज, तमाम पहलवान किस तरीके से आप देखते हैं इसे?
पहलवान, जैसा कि आपने बताया कि कल हमारी 27 मई 1988 को ये अखाड़ा मैंने शुरू किया था, तो हमारी एक किस्म से हमारा जन्म कल हुआ था छत्रसाल स्टेडियम के अखाड़े का। पुराने पहलवान जो उस टाइम पर जिनको लेकर के मैंने आठ दस पहलवानों को लेकर के ये अखाड़ा शुरू किया था, उनके सबके फोन मेरे पास आए कल कि सर आज हमारे अखाड़े का जन्मदिन है। तो मगर बहुत अच्छी बात भी आपने याद दिलवा दी, मुझे तो याद नहीं था। तो बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन जब से ये खबर आई है, जब से मेरा मन बिल्कुल खट्टा है और मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूँ इसके बारे में।
तो सुशील को आप क्योंकि बचपन से जानते हैं, आपने उनको कोच किया है, कभी एग्रेशन इस तरीके का देखा जिस
प्रियंका, जरा उनसे पूछिए, क्या उनको लगता है कि सुशील ऐसा काम कर सकते हैं?
बिल्कुल भी नहीं। वो कुश्ती लड़ते समय भी अग्रेसिव नहीं होता था। कुश्ती लड़ते समय भी सिर्फ उसका ध्यान कुश्ती लड़ने में होता था, गुस्से वाली चीज तो कभी थी ही नहीं।
आपको अब आपको लग रहा है कि जिस तरीके से अब ये वीडियो भी सामने आ गई है, घटना भी हो रही है, ऐसा काम कर सकते थे सुशील जिनको आप जानते थे?
नहीं, मुझे यकीन नहीं हो रहा। जैसे मैंने बताया ना आपको, जैसा कि एक बाप को अपने बेटे के बारे में गलत सूचना मिलती है, तो वही महसूस मुझे हो रहा है कि भाई सुशील जो एक सुशील ही था और उसने ऐसा काम कर दिया। क्योंकि अब वीडियो सामने आ रही है तो मना भी नहीं कर सकते हम कि भाई ये इसने नहीं किया होगा, वो तो प्रूफ दिखाई दे रहा है। तो मुझे बहुत बड़ा बुरा धक्का लग रहा है इसमें और बहुत बुरा लग रहा है ये मुझे।
तो ये आनंद द्रोणाचार्य अवार्डी हैं रामफल जी, और अपने जब पीक पर थे सुशील तो उनको ये कोच कर रहे थे।
जी।
इनका कहना है कि ना सिर्फ इनको बल्कि पूरे पहलवान समाज को धक्का लगा है।
जी।
अब चूंकि वीडियो भी आ रही है तो अब नकारा भी नहीं जा सकता, पर साफ इनका कहना है कि सुशील अपने नाम की तरह ही शांत और सुशील थे।
देखिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल Sushil सुशील के जितने परिचित हैं वो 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 यही कह रहे हैं, सुशील के साथ सुशील के जितने परिचित हैं उनका ज़्यादातर अमूमन यही कहना है कि सुशील इस प्रवृत्ति के नहीं है।
इस तरीके से सुशील के वीडियोस को देखना।
सुशील ने लोगों की मदद की है, सुशील का ऐसा ऐसा रवैया देखकर बहुत लोग चौंके हैं, लेकिन जो वीडियो है वो वो तस्वीरें साफ बयान कर रही हैं कि सुशील कुमार एक एजेंडा के साथ सागर को घेरे हुए थे। ये छत्रसाल स्टेडियम की पार्किंग में हुआ था। उसके साथ जो सुशील के साथ जितने लोग खड़े हैं उनमें से कई लोग नामी गिनामी गैंगस्टर्स के साथ काम करने वाले लोग बताए जा रहे हैं। ये पुलिस का आरोप है। जो गिरफ्तारी हुई है उसमें से भी चार लोग जो हैं वो एक गैंग से जुड़े हुए हैं। सुशील का सुशील के संबंध एक जाने माने गैंगस्टर के साथ हैं, वो भी सामने निकल कर आ रहा है। लेकिन सबसे ज़्यादा सुशील का जो रुख था, हाथ में डंडा लेकर सागर को वो डरा रहे थे या फिर उन्होंने उसको मारा भी। इरादा उसको मार कर उसे डराने का था या मार मार कर उसकी जान लेने का था, क्योंकि जो हुआ वो ऐसा कि भले ही दो लोगों में, दो गुटों में या आपस में मतभेद हो, लेकिन कोई भी आपको हक नहीं देता कि आप किसी को घेर कर उसको मार कर उसकी जान ले लें। और अगर कहकर सुशील ये चाहते थे कि इसका वीडियो बने और ये वीडियो सर्कुलेट हो, तो फिर उनकी मंशा क्या थी? ये सारी ये सारे सवाल हैं जिनके जवाब ज़रूरी हैं, क्योंकि सुशील कुमार एक ओलंपिक गोल्ड ओलंपिक मेडलिस्ट ही नहीं, पर वो देश में पहलवानों के लिए एक इंस्पिरेशन है और उनका इस तरह से इस विवाद में घुस में फंसना और उन पर हत्या का आरोप लगना बहुत ही चिंताजनक विषय है। जरा भवानी देवरा की ओर चलते हैं। भवानी राज्यवर्धन राठौर के साथ हैं।
आइए सुनते हैं वो क्या कह रहे हैं।
सर सुशील कुमार का मामला है, जिस तरीके आज स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी रहे हैं और जिस तरीके की आज तस्वीरें आई है एक खिलाड़ी की इस तरीके से मारते हुए।
देखिए, खिलाड़ियों के ऊपर, ख़ास तौर से ऐसे खिलाड़ी जिनके ऊपर देश के टैक्स पेयर्स का पैसा लगाया जा रहा है उनकी तैयारी में, मेरा ये व्यक्तिगत मामला मानना है कि उन्हें उनके कंधों पे बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है। एक अपना कैरेक्टर दिखाना, चरित्र लोगों तक दिखाना, क्योंकि जो नौजवान बच्चे हैं वो आपको एक उदाहरण मानना शुरू कर देते हैं, तो आपको आ, आपका व्यवहार जैसा भी हो आपको उसको और सुधारना पड़ता है। जिस तरह से आप खेल सुधारते हैं उसी तरह से आप जो पब्लिक में आपका व्यवहार है उसको सुधारना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें तो अब जो इंक्वायरी हो रही है उसे होना चाहिए बिल्कुल, और इंक्वायरी होकर पूरे देश को पता चलना चाहिए। लेकिन इतना मैं ज़रूर कहता हूँ कि अभी तक जो देखने में आया है उससे बहुत दुख हो रहा है।
शुक्रिया। कैमरा मनीष के साथ भवानी सिंह, जयपुर, news18 India.
राठौर का ये कहना कि एक खिलाड़ी को जरूरी है जब आप रोल, ये राज्यवर्धन राठौर का ये कहना कि एक खिलाड़ी को, एक रोल मॉडल को जरूरी है कि पब्लिक लाइफ में ही नहीं।